इस्टुडेंट हमारा आज का टॉपिक है गौर्डमेंट मेजर टू रिमूग मेल न्यूटिशन को पोशन को दूर करने की सरकार के उपाएं। उसमें फस्ट है हमारा न्यूटिशनल प्रोग्राम दा अपसेंट गड़ की शोड़ियों के लिए पोशन कारीकरम। सेक्ट है हमारा एमर्जनसी फीडिंग प्रोग्राम आपात काली इस कारीकरम होते हैं। थर्ड है हमारा अंतोध्य योजना। फूर्ट है हमारा नैशनल फूड फॉर्वर्थ प्रोग्राम कारीकरम के लिए राश्ट है फोजन। फिर है हमारा Target Public Distribution System and then फिर दास्ट है हमारा Glaze Grain Banks Scheme जिसे हम ग्राम अनाजबैंक के वज़ना कहते हैं फिर्स्ट है हमारा इसमें जो हम देखते हैं कि Nutritional Program क्या है जो absent girls होती है कि सोरियों के लिए जो portion कारेका में मुख्या है जो adult होती है girls उन में कि प्रधान मंत्री के सोतन्त दिवस्वर 2001 के भाषन के अनुपालन में योजना आयोग द्वारा एक पाइलेट पर योजना प्रागम की गई है क्या की गई है योजना आयोग होता है जो हमारा जिसका नाम क्या था पहले नीती आयोग था और एक जन्वरी के होगा 2015 से इसको बदल दिया गया है इसका अनाम योजना आयोग कर दिया गया है इसके अंतगत प्रतेक बड़े राज्ये के दो सरवातिक पिछड़े जीलो तथा सेज छोटे राज्यों संग शासित प्रदेशों के सबसे अधिक जनसंख्या वाले जीलो मेको पोशन से पेडिस की क्या करती हैं फीडिंग का वर करती हैं उनको क्या किया जाएगा उनको प्रोटीन वगयरा की जो मात्रा है वो दी जाएगी उन्हें कार्भाइटर दिया जाएगा उनको क्या हो क्या हो पोशन ना हो उनमें क्या हो जाज़ती ज्यादे वो पोशन उपत है उनके जो आहर है वो भी क्या होगा, पॉशन युट होगा, जिससे कि क्या हो, उनकी ख्याल तो सही रंग से कर सके, और बच्च जो है, चोटा बीबी, उसके उपर उसका सही रंग से इफेक्ट पड़ सके. Second है हमारा Emergency Feeding Program, आपात पालीम जाली परबदी से हम कहते हैं, क्या है यह, Emergency Feeding Program कहाता है, करी बार किया हम देखते हैं, कोई लेडी से है, ठीक है, उसने newborn baby फोजनम दिया है, उसके बाद क्या सकती है, वो feeding नहीं करा पाती है, कुछ इसकी problem सोझती है, वो सरचियर हो सकती है, तो उसमें क्या होता है कुछ अधर्स लेडिस को गुला जाता है जिसके लिए एमर्जनसी फीडिंग पूराम की एक दम से क्या करना पड़े उसके बच्चा जो होता है चोटा उसे फीडिंग की जो उती है तो हमें बताया कि आपात आहर योजना गरीबी रेका से नीचे रहने वाले परिवारों के जैसे ब्रद है जो हमारे जो अक्षम है तथा बे सारा लोगों को विपत्ती के समय बोजन मुईया करानी की एक खाद्य आपत्ती पैल है क्या योजना क्या की गई है दोजार एक से प्रानम की गई है जिसके अंत्रगत क्या होगा जो लेडिने है जो आपात्पाली में कारिकरम चला रही है उन्हें क्या हो सके वह सही तरह से क्या हो सके उनका पालम पॉशन हो सके जिसकी द्वारा क्या है जो मच्चा है इसकी फैल्थ के आपर उसको पोशन मिले और जो अल्टो यह है उनको भी क्या हो गे परभावी बनाने के लिए पैखशित मतब हैं तर्गेट यहकं हम इतना हमें करना ही है कि लाख्शे सारजने प्रण परणाली को परभावी बनाने के लिए सरकार द्वारन निर्धनों में भी निर्धनतम विक्ति के लिए जो निर्धन है। पत्चीष दिसंबर को गया है, यह अंतर्दय योजिना जो है, दो जार में स्टाट की गई है, अनि योजिना की सिर्वाद की गई है, इस योजिना के अंतर अगर प्रत्ड के पात्र क्या है जो गरीबी रेका से निचे हैं जिनके पेल के काड़ होते हैं वो इन सब में आते हैं ठीके जिसके काड़ क्या हो सके कोई भी व्यक्ति क्या हो गरीब न रहे हो कोई भी व्यक्ति जो हो गुखमाई से नेमरी इसके काड़ यह अंतों पर योजना चलाई गई है ति इस मेंति योजना कांधिट क्या होथिया गरीबव के लिए क्या होथिया आटी और वो राशन मोख्ष कर देती आ अलग अलग जोर पर इसंटर्स खोले जाते हैं जैसे डिस्ट्रिबूिश्टन के नाम से हम जानते हैं कि उनको धिस्ट्रीव mày conduct करते हैं वो स्ट्रीट में कर सकते हैं की सिटी की किसी विलेज में हो सकता है वह लिए कारी करम के लिए राष्ट्य भोजन कि राष्ट में क्या हो कि कोई भी वेक्ति ऐसा नहों जो भुखमारी के गान मरे या उसको सही ढंग से क्या हो पोशन ना हो सके ठीक है कोई गरीब पर बच्चा है उसको भोजन ना मिले तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए गोर्मेंट ने एक योजना बनाई जिसे कि नेशनल फूर्ट फॉर्वर्ग प्रोग्राम के नाम से जानते हैं यह यह योजना बहुत ही क्या हुई है लापकरी शिद ही है क्योंकि इस योजना के अंतरगत क्या ध्यान रखा गया है कि परतेग भारत में रहने वाला वेक्ति या कहीं पर भी जो गरीब है जो इंटी क्या होगा अनाज की फैसलिटी उन्ते प्रोवाइड की जाए कि काम के बदले में अनाज की योजना इसकी सुरवाद 13 अक्टूबर 2004 से की गई है यह जोजना देश के 150 सरवाधिक पिछड़ी जीलों में इस उद्देश्चे से चलती आ रही है कि इन जीलों में आर्थिक, समाजिक, वैर, समुदाइक परिस्तितियों के निर्मान के जरिये पूरी दिहाली रोजगार रुठफश के फदि सर्श कॉर्वाण कीमेसि ज़िये लोगों केपास इतना पर प्रोड्यक्षिण के लेवलन इतना अच्छा हो पाया हूं कि उनके हाँ पर production का level इसन अच्छा है कि वो क्या कर सकते हैं उस product को sale ना कपके इनको ही क्या कर से एंच्छा शेट करते हैं हमारा है targeted public distribution system इसे हम लख्षी सारजिनिक वित्रंपर्णाली इसारजिनिक वित्रंपर्णाली के नाम से चांटे हैं यह बहुत important बता है कि है क्या है लोगों क्या होगी है चावल जो छोड़ी छोड़ी चीज़ है जिनके मिना वो नहीं रह सकते हैं उस टाइक क्योंने चीज़े मिल जाएं इसे उने पाइद हो जाए गरीबी की रेखा से नीचे रहने वाले परिवारों को खाध्यान की नियुंतम मात्रा की उपलवदिता सुनश्षित कराने के उद्देशे से सरकार ने 1997 में लखशित सारजनिक वित्रन परणानी की सुरवात किया कब है में 1997 में स्टार्टिंग की है तब से यह आगे प्रोग्रेस में है और इसको क्या हुआ है काफी इससे बेनेफिट हुआ है लोगों को इसके अंज़गा देश के लगभग 6 करोन नेजन परिवारों को क्या हुआ है, बाफिट हुआ है मैं बतारी इन परिवारों को क्या हुआ, किलोग्राम खाथ्यान प्रती परिवार, प्रती महा की तर्सें, प्रती बश्च बहुत्र लाग टन उप्लग किया जाता है, इतना 72 विलेज ग्रेन बैंक से हम ग्राव अनाज बैंक के वजना के नाम से जानते हैं, यह भी सरकार द्वारा चलाई गई इन योजनाओं में एक अच्छी योजना के नाम से सीधु है, जिसका क्या हुआ हुआ है, काफी लोगों को प्रॉफिट मिला है, और वो क्या हुआ हुआ दूर कर पाए है, और उनको क्या होगा, पोशन ये पाहर नहीं मिल पाता है, और देखते हैं इसमें क्या कराए ज़न जाति Means-फ॑ं में खात्याने बैंकों की केंद्र तद्ता प्रियूचित योजना की सुगात, इस योजनों का जो मुख्या है जो एम है क्या है कि आपदा या अकाल के दोरान गुखमरी के विरुट स्वक्षा प्रता नहीं गया है कई बार मारे पास कोई भी क्या होते है नेचुरल डिजास्टर्स हो जाते हैं ठीक है प्राकर्तिक आपदा ही हुचाती है इस घानते है जो सबसे बचांब के लिए योजना चलाई गई है इनेस्ट है मारी पोर्शन फ्रकॉस्ट योजना के नाम से लाम से समझानते हैं स्वास्ते श्यवह के महां निर्देशा ले ड्राइवका, पोर्शन फ्रकॉस्ट नीति नेधान कारिक्राम क्रियान मन निग्रानी और मुल्यांकर चिकिस्य और अर्द चिकिस्य कर्मियों के पर सिक्षन मिशेवस्तु से सम्वतित हर मामले में क्या होगी है तक्निके टक्निकल एडवाइस ली जाएंगी जिससे क्या हो सके हमारे मापे कुपोर्शन को दूर की अज़ा सके और फिर देशवी द्वारा क्या हो सके स्वस्थ भारत का निर्मान और स्वस्थ चास्टर निर्मान हो सके यह खात्य पतार्तों की इस्तर और लेविल प्रस्तावों परियोजना मुल्यांकर अनुसंत्थान परियोजनाओं की समेशा आजी की तखनी की जाँच का काम करता है जिसके गान के आओ लोगों को जाँच से जादे पेनेफिट मिल सके थैंक यू